आप सभी दोस्तों को नमस्ते और चूंकि आज का जो ये लाइव है हमारे लिए बहुत नातुकून है क्योंकि आप स्क्रीन पे देख भी रहे होंगे रग्टर सूजन हमारे साथ है विसे तो सभी लोग पहचानते ही हैं इनको बट मैं सोच रहा था कहीं बैक्ग्राउंड मे लेकर इनको बात में प्रक्रश करता पर मुझे ये टेक्निकालिटीज नहीं आती है तो डॉक्टर सूजन कर रही है आज इस मिक्टिंग को और में जो मुद्दा है आज का बेसिकली जो सबके सवाल आ रहे हैं हमारी वेबसाइट पे हमारे वाटसब पे और यूट्यूब कमेंट बॉक्स में खास्ता और पर फेस्ट पे बिजब से हमारे हिलाना में इस बात का पता चला है कि डॉक्टर सूजन जो हैवो डी टॉक्स पे काम कर रही है जो वैसलीम से जो साइड एफेक्ट हो रही है उसके और इसका मतलब समझ रहे है ना वैसलीम का मतलब इसस Lub के अंदर कोई कैमिकल ऐसा चला गया है जिसको जिसकी जरूरत नहीं है बॉडी को तो वो उसका शरीर पे क्या-क्या असर हो सकता है एक तो डॉक्टर सूजन ये बताएंगे अभी हमें और दूसरा फिर इसको हमारे शरीर से निकालना संभव है या जो डीटॉक्स की जो प्रो को समझाने की एक बार हम कोशिश करेंगे तो पहले डॉक्टर सूजन आपका स्वागत है और एक बार आप सभी दोस्तों को ये बताईए कि जो अभी कैमिकल जो पिछले एक साल से शरीर में टाला जा रहा है सरकार की तरफ से जबरदस्टी जिसमें राशन तक को और तंखा है जो पहले आप मुझे साइड एफेक्स के बारे में बताईए सभी दोस्तों को दॉक्तर देवेंद्र जी इस प्लेजर टू भी है विद यू धनिवाद आपने राइट किया है और मेरे जो अनुभव है उसके साथ में मैं आपको शेर करना चाहूंगी कि पिछले दो सालो में जो हुआ है वैसे तो मैं इस ट्रीट्मेंट को पिछले 11 सालों से इस्तिमाल कर रही हूं प्रकृतिक चिकित्सा में आती है यह जिसमें लवन्ट चिकित्सा कहते हैं इसे और जब हमने पता कि हमारे साइंटिस्ट के साथ मैं बात चित की तो पता चला कि यह जो अपसिडेशन के द्वारा ठीक है ना तो अब यह क्या होता है शरीर में कैसे होता है मैं बिल्कुल आपको बताऊंगे कि हर एक वेक्ति को यह मालूम होना चाहिए कि उनके कोशिकाएं काम कैसी करती है और उसे स्वस्त कैसे रखा जाता है तो पहले तो मैं आपका यह कुछ प्रभाव मैं उसको पहला इसलिए कहती हूं इसलिए नहीं कि वह सबसे ज़्यादा हो रहा पर इसलिए कह रही हूं क्योंकि वह बहुत खतरनाक है और उससे सड़नली जान चली जाती है वह है कि खून के ठक के जमना जो ब्लड के क्लॉट हो जाते ही वह जमना हुआ है वह बोल रहे हैं भई हमें तो सब ठीक ठाक ही है और अचानक से पता चल रहा है कि उन्हें चक्कर आ गया चार मिनट में कार्याक अरेस्ट हो गया इससे जादा टाइम नहीं मिलता है उसमें इसलिए मैं सबसे पहले उसका नाम लेते हूं कार्डियक अरेस्ट एक सब्सक्राइब करें देखा है कि बिल्कुल अचानक से इतना जल्दी स्टेज पार कर लेता है तीसरी जो चीज है जो सबसे ज़्यादा पाई गई है वो है ओटो इम्म्यून डिस ओडर मतलब हमारी प्रतिकार रोधक कोशिकाएं जो है तो स्वयम की कोशिकाओं को खाने लगते हैं बोलते ना कि रक्षक ही भक्षक बन जाए वो आला हालत में हमारी कोशिकाएं तीन सबस से ज़्यादा दिखाई दे रही है पर यह तीनों में मत थम्ये इसके अलावा जो भी जो यह आपने ऑटो इम्म्यून डिस ओडर बोला इसमें मतलब मैं इसको ऐसे समझा कि आदमी बिमार रहना शुरू हो जाता है ऐसा कुछ होता है इसके अंदर बिलकुल उनको अलग अल कर सकते हैं तो रोकना चहिए इसलिए इसको ऐसा विस्तर तरीके से बता रही हूं और तो इंग्यून डिस ओडर बोलने से किसी-किसी को तीन में में डवलप हो रहा है किसी को छे मेने में और हमारे वाज्यानिकों का कहना है कि 24 मेहने में तो अधिकाश लोगों को हो उस समय से अगले दो हफ्ते के बीच में आपको एदी बुखार आया मतलब आपको यह इंजेक्शन लगा उसके बाद आपको बुखार आया उस समय से अगले दो आप जरोना का इंजेक्शन भी बोल सकते हो जरोना से समझ जाएंगे किसका बोल रहे हैं तो फिर से मैं क्या रही हूं कि पहल जब आपको लगी उस समय से अगले दो हमते के बीच में बुखार आया क्या या कुछ डिसकमफट अस विधाय महसुस में कि मुझे इतारत हो रहता है अच्छा महसूस नहीं हो रहता तो यह सम कि फिर क्या नकली माल भी है हाँ भई नकली माल जिसको लगता है उसको कुछ नहीं होता ना तो बुखार आएगा ना तो सरदर्द होगा ना तो तकलीफ होगी कुछ नहीं ठीक है तो यह दो चीश को पहले आप अलग-अलग कर लो ठीक है अब किसी को ऐसा लगता है साबित करना है तो जाके ब्लड टेस्ट कर लीजी विल्कुल साबित हो जाते हैं ठीक है ना आप ब्लड टेस्ट करोगे तो जिसको बुखार आया नहीं है उसकी कोई भी टेस्ट में कुछ भी गड़बड़ी दिखाई नहीं देती सीदे तो मैं कहते हैं अच्छा है तबला बजाओ खुश रहो और आगे वाला मत लगाओ और जिनको लगा कि ऐसा कुछ है तो मैं उनसे कहते हैं भाई आप ब्लड टेस्ट कर लो ब्लड टेस्ट में मामला दिखाई देने के लिए कम से कम तीन से छे महने तो लगते हैं लेकिन जिनके शरीर में ठक्का जमने की मतब प्रक्रि से हमने देखा है कि कुछ लोग जिन्हों ने यह जो लिया था जिनको यह सुई लग चुपी थी वो कुछ घंटों के बाद भी गुजर गये तो वह एक ऐसा कोशिका हो या उनका शरीर का प्रकृति ऐसी है कि उनके शरीर में जल्दी से क्लॉट बन गया अब आप बोलोगी यह आके फगता जंता क्यों है यह क्योंकि इस चीज होती जिसको कहते हैं ग्राफैन ओकसाईड ऑ एक को कहते हैं हम लोग स्पाइप तरीम ग्राफैन अकसाईड होता है वह एक नानो रेजर जैसा होता है मतलब ब्लेड जैसा होता है वह हमारे dish में जफूमता है तो कोशिका तो उसके लिए हमारा शरीर ब्लड क्लॉट बनाता है ताकि वह इंजिरी को भर दे वह है ब्लड क्लॉट जो सब जगा फैले लगता है ठीक है ना और बाकी जिनको इतना ज्यादा ब्लड कॉट बनने की प्रकृति नहीं होती उनको फिर दूसरे जो दिखाई देते हैं ब्लड अभी मैंने करीब 207 आज की तारिक तक 207 रिपोर्ट्स तयार कर लिए मतलब कलेक्ट कर लिए हैं और रिसर्च वालों को दे दिये हैं एक बड़े कॉलेज ने शुरू किया है तो मैं बोली इसको क्योंकि उनको सब आप बैट के जमाएंगे और उसमें कुछ पैटन पता च करती हूं कि जैसे आपको यह लगा है यह जो वैसलील लगी तो उसका थोड़ा सा ब्लड टेस्ट तो दे दिया करो तो इससे पहले कि आप डेटॉक्स करो ब्लड टेस्ट दे दो और डेटॉक्स के बाद में बाद में कहीं के लिए लगता है एक मॉनिटरिंग करने मुझे अच्छा लगता है कि पूरा ठीक हो गया कि नहीं कहीं थोड़ा बच गया हो तो आगे चल के फिर से बढ़ना जाए इसलिए अब आपको मैंने ग्राफेन के बारे में तो बता दिया कि वह काट देता है दूसरा जो है स्पाइक प्रूटेंग वह क्या करता है हमारी कोशिका कई अंदर जाके बैठता है और उसके डियने में अपना ओर देता है कि और सपाइक बनाए तो जो क्या आपकरता है तो वह जाकरती है तो किसको पकड़ेगी हमारी कोशिका को अपनी कोशिका को, इससे डवलोप होता है autoimmune disorder, तो जो cancer है वो भी एक type का autoimmune disorder है, पर मैं नाम अलग से इसलिए लेती हूं कि तो थोड़ा सा ख़तरनाक हो जाता है, बागी autoimmune disorder में हमको वक्त मिलता है, यह बागी जो अपना clot जम गया, या फिर कुछ platelet का distribution width कम हो गया, या आपके WBC का production का मुख्या, bone marrow में launch हो गया है, जाके spike protein, तो bone marrow तो हमारे सारे कोशिकाओं को बनाने वाली, मतलब जो blood cells को बनाने वाला मुख्य तंत्र है न, वो तंत्र में गड़बड़ी हो गई, तो फिर ultimately घुमफिर के cancer ही हो जाता है, तो इस करांट से हम यह particular चीज़ों को देखते हैं, यह ऐसी चीज़ें पहले दूसरे conditions में होती थी, पर अब आप बिल्कुल Vaseline लियेवे लोगों के, और जिनको असली Vaseline लगी है, उन लोगों के blood में दिखाई देना शुरू हो गया है, जी अभी यह जो डॉक्टर सुजन ने आपको बताया है, असली Vaseline, यह concept जो है, अभी एक nurse ने इसको स्लोवाकिया कि एक nurse ने open किया था, क्योंकि वो वहाँ बैठी थी तो उसने जब बताया कि batch number है, batch number एक जिसमें है, वो saline water है, batch number 2 है, उसमें mRNA, DNA use है, वेट number 3 जो है, उससे cancer हो रहा है या जो भी मतलब उनोंने उसका पूरा explain किया था, वो link आपको मिल जाएगा, जिसको भी चाहिएगा, दूसरा, Dr. Susan, यह तो मालूम पढ़ गया, कि जिसको भी मैं यह मान के चलूं, आपने जुपना बात बोली है, उसमें थोड़ा add करके, जिसको लगातार सिर्में दर्ध है, body pain है, जोड़ों में दर्ध है, कि उसको कोई ना कोई असली जो है, असली वाला माल लग गया है, अब असली वाले माल के लिए आपने जो पहला बताया कि आपको सबसे पहले अपना टेस्ट करना है, मतलब हम लोगों को भी, डॉक्तर सूजन को भी, किसी को भी संपर करने से पहले, आप अपना टेस्ट कराईए, उस टेस्ट में, क्या-क्या टेस्ट करवाना है, डॉक्तर सूजन वो बताईए, मेरे पास पहुंची है आपकी क्या आपने वो तीन चीजे टेस्ट कराने वो तीनों एक बार बता जी बिल्कुल जो पहला टेस्ट करोगे डी-डाइमर यह टेस्ट होता है क्लॉट को कैल्कुलेट करने के लिए ठीक है ना सो यह टेस्ट करके पहले से पता चल गया कि डी-डाइमर जो नॉर्मल अलग-अलग मशीन में अलग-अलग रीडिंग होती है पर अक्सर मशीन जो रीडिंग देती है वो शुन्य से लेकर लेखनो पॉइंट फाइव इससे जादा नहीं होना चाहिए तो आप मशीन के हिसाब से उसमें रेंज आपको दिखाई देगा उस रेंज के साब से जैसे आपको दिख़ा है कि जादा हो रहा है तो समझ लो एक्टिविटी शुरू हो गई है और दूसरा नंबर होता है वह हीमेटो लॉची हीमेटो लॉची में आपका पूरा कंप्लीट ब्लड टेस्ट बताएंगे और उसके बाद प्लेट्लेट्स की क्या हाल है और ESR इरित्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट कहते हैं इन सब से पता चल जाता है कि बाकी ऑटो इम्म्यून डिसॉडर या फिर कैंसर होने की संभावना है कि तीसरा लिवर फंक्शन टेस्ट लिवर फंक्शन टे से दिखती है तो लिवर एक ऐसी चीज है जो बताता है कि दूसरी कोशिखाओं में भी कुछ हँआ है तो यह रिफ्लेक्ट करता है थी क्याना न तो मतलब ठीम में हुआ या पैंक्रियास में हुआ या शरीर के कोई भी आंग यदि इस कोशिखाओं को हर्ट शुरू हो गय तो यह लिवर में दिखाई देगा तो यह तीन ही करना काफी है सिर्फ एक 14 केस कम मेरे पास आया है जिनका यह सर्व नॉर्मल रहा है लेकिन पेशन्ट बहुत कंप्लेंड कर रहा है कि मेरेको दर्द बहुत है मेरेको जुन-जुनी चड़ रही मेरा पैर थम गया तो उनका है नर्वस सिस्टम अफेक्ट होता है जो इन ब्लड टेस्ट में दिखाई नहीं देता परन्तु पेशन्ट के सिम्टम्स को हम बहुत रिस्पेक्ट करते हैं क्योंकि पेशन्ट कभी ऐसे ही जूट बोलेगा तो यह है तीन टेस्ट के बारे में ठीक है तो आप सभी दोस्तों क को पता चल गया कि कौन सा टेस्ट करना है अब मैं यह समझता हूं कि आपको सबसे पहले काम क्या करना है कि अगर आपको वाकई में जिशक्त है कि आपको कोई तिकत हो रही है तो सबसे पहले अपना टेस्ट कर वा लीजिए टेस्ट की रिपोर्ट आप हमें बेज दीजिए मेरा WhatsApp नंबर है 951817000 और अभी आपके सामने आपके साथ रूबरू हो रहे हैं शुबम शुबम आप अपना नंबर बताईए मेरा नंबर है 8557-857-235 एक बार दोबारा से इंदी में बता दीजिए यह नंबर है शुबम का आप शुबम को WhatsApp करिये रिपोर्ट शुबम डॉक्तर सुजन के साथ में प्रॉपर कॉंटेक्ट में रहेंगे और इस पूरी प्रोसेस को बताएंगे तो एक बार शुबम भी बता देंगे लेकिन पहले आप शुबम एक बार उन साथियों को बता यह दिटॉक्स के लिए दवाई आई हुई है एक यह हमारे पास है गुरुचेला और यह दूसरी है अकेला तो इनको कैसे तयार करना है वह सलुषन और कैसे लेना है वह इक बार बता देंगे बिल्कुल यह बहुत जरूरी है और मैं आपको बताने के लिए आज पुरुत इसका नाम है गुरुचेला और यह है अकेला इसका नाम इसलिए ऐसा रखा है क्योंकि इसका काम करने का तरीका ही वैसा है ठीक है ना तो गुरुचेला बोलने से इसके अंदर दो टाइप के बॉटल होते हैं अब मैंने यह पैकेट से निकाला है यह पैकेट जो है वह यू प्रेवार के साथ जैसा है उसका एक संकेत है तों दवा देती हूं तो हमेशा कहती हूं कि इसमें की ना केवल अंदर का माल इस्तेमाल करो पर जब एक हतम भी हो जाए तो इसको समाल के सुखा और स्वच्छ रखो और ठीक से इसको नहीं रहें चाहिए रहते हैं उसी से बनाएवा पैकेट है यह पैकेट आप बिल्कुल ऐसे ही यूज़ कर सकते हो अपने पर्स में लेके जा सकते हो तो चलिए यह हो गई वेवहार की बात इसको कहते हैं गुरू कि ग्रीन कलर में होता है और चेला रेद कलर में अप्सिजन मिला हुआ नमक है और यह चेला मतलब स्टमक आसिद इसको हम स्टमक आसिद भी कहते हैं अब इसका नाम गुरू चेला इसलिए रख दिया हमने क्योंकि जब हम कभी-कभी लोगों को लगता है यह अलग दवा है और समाज में आ रहा था तो मैंने उनको हमारे इ जब यह आपको नया मिलता है तो इसको आप धकन टाइट कीजिए और इस तरह से खोलिए तो इस पर छेद पड़ जाता है अपने आपसे इसके अंदर है और इसका एक रिंग है इसको संभाल के बाजू में रख दिए और यह जो चेला है यह स्टमक आसिद है यह हमारे लिए इस्तिएंस अर्म थिखिंगता है तो श्रीक seguinteर में रिखिंगा मैं करने के लिए इस्तेमाल होता है इस तो बजबाले में हाब उठी इस अंदर जिख इस असे लेकिन ये जोडी में है दो बॉटल मिलेंगे आपको अकेला की तो एक तो आप रख दीजी आपके स्टॉक में और दूसरे को आप बस वैसे खोलो कि जैसा इसको खोला दे अब यह अकेला क्या है यह लकडी का अर्क है जब लकडियों को बट्टियों में क्या करते हैं स्टीम करने के लिए देते हैं तो उसके अंदर से एक लेगनिन का पानी पूरा निकला आता है मिल्कू क्लियर का लगा वो उसका बाइप्रोडक्ट होता है लेकिन वो पूरा मेडिकल इंदस्ट्री में सबसे बेस्ट अबलते हैं मल्टिपल प्रॉड्रम सॉल्वर है इसको ओलंब भी इंदम लेकило इनके सांथ का जो किसी का हाई वह तो आउनको भphone की यह दबल दो ऑगिया है यह हमारे शरीर में कोलेस्ट्रॉल को हटाने मेंское पूरे बॉड़ी को सिस्टमाटिक तरीके से रिस्टोर करने में हमारे सेल्फ हीलिंग सिस्टम को रिस्टोर करने में यह लोग मदद करते हैं तो यह हो गए तीन आपके अपको एक लीटर का बॉटल लेना है यानि अभी तक कि आपकी बात चीज से तो मुझे यह लगा कि जिसको वैसलीन नहीं भी लगी है वो भी ले ले तो भी कोई नुक्सान नहीं है अरे बाबा यह तो आपके घर का हेल्थ किट है आपका 95 प्रतिशत तकलीफ को यहीं उड़ा देता है इंफेक्शन हो तो कुछ मिनटों से लेकर दो-तिन दिन में खतम सारे इंफेक्शन कि यह हमारे वैसलीन के लिए वह काम कर गया और वैज्ञानिक तरीके से प्रूफ हो के खाम हो गया तो मजा आता है इसलिए मैं तो बिंदास और इसलिए प्रूफ करके टेस्ट रिपोर्ट दिखाओ उसके इसाब से कर लो क्योंकि भाई लोगों को लगता है कि प्रकृतिक चिकिस्सा वालों के पास में यह वैज्ञानिक चीज़े नहीं होती सब होती है तो उसके लिए मैं खासकर ऐसे ही करती हूँ ठीक है ना सो यह हम आप एक लिटर का बॉ तो मैं प्लाइग नहीं करना दिखा है इस प्लाइगा जो चिपक बिगान है कि आपको यह यह प्रकृत पीन चेल जाना है कि दिखाई देता है जाएं हो यह चाता मूंद चिपकान के ज्यादा और लेगत आपके पास एक मारकर पें और शाधा पैन पी चल जाएगा आपको तो आधारै कि पर दियास को अर्श से इसे को तियार कर सकते हैं एक लेटर का बोटल ली जिए और अंदाज से उसको आधा किजिए एक वागे एक भागे अब इस बहुँ को फीर से करदीजिए सिर्षिय O हम लोग इसको मतलब है दिन में आठ बार आपको एक एंगते में do आपके शरील में एक ही घंटे तिकता है इसमें दो मॉलेक्यूल ऑक्सिजन है एक मॉलेक्यूल क्लोराइड है वो दोनों खतम हो जाते हैं माइटो कॉंट्रिया में ऑक्सिडेशन होके खतम तो अगले घंटे के लिए बंबाडिंग चाहें तो हम लोग 24 घंटे में आठ घंटे बंबाडिंग करते हैं सोला घंटे हमारी कोशिकाइ अपना काम करना शुरूर करती है इसके लिए हम कहते हीलिंग सिस्टम को रिस्टोर करने का काम करती हैं तो आप बॉटल में किया हैं तो इसके धकन में भी मिना सकते हों अब अब चुकी में आपको आपको डिमॉस्ट्रेट कर रही हूं डक्कन में बनाऊंगी तो आपको ऐसा करके color भी दिखा पाऊंगी इस currency में एक glass में बना रही transparent है ठीक है आपको मैं हमेशा कमँगी कि normally 8-8 से करो उसका मतलब गुरू 8-8 कोई भी पहले ले लो चलेगा no problem तो अब मैं इसमें 8 drop किन के डालूगी 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 हमेशा देखना यह glass में पानी नहीं होना ची अच्छे से सुखा लिया करो मैंने पहले से सुखा के रखा था इसलिए उसके बारे मैं बोली नहीं पर पहला आप अपना tissue से उसको सुखा लिए अब अपना गुरू का डाल दिया उसका डखकन उसी के उपर लगा के बंद करके रखना क्यों क्योंकि दोनों को आप डखकन मिला दोगे तो कलर पीला हो जाएगा तो reaction पीला हो जाएगा इसलिए अब इसमें हम चेला को डाल रहे हैं बिल्कुल उतना ही 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 देखो आप डालते साथ आपको दिख रहा है इसका अपकी तैयारी हो गई अब इसको कभी भी डारेक्ली यूस नहीं करना यह हाई ली इसका पीज पोटीन होगा फोटीन नहीं तो हमारे महानमाव लोग सोचेंगी यह लोपेथी दवाई है और जाके हाथ लगा देगी इसको आपको पूरा डायलूट करना पड़ता है 3,000 पीपीम के हिसाब से यह काफी उससे भी जादा डायलूटेट है यह हो गया और यह आपका सेलूशन तयार पूरे दिन के लिए गुरू चेला दिन भर के लिए तयार करके रखते हैं अब अकेला को कैसे डालने का है कि दो चार दिन से मुझे सर्दी लगी भी थी तो मैं पी रही थी तो यह मेरा वाला मैंने इसमें त्यार कर रखाए पर अभी आपके लिए मैं इसी में से निकाल के पीओंगी इसका एक भाग पहला भाग तोड़ा आके पिछे होने से कोई प्राबलम नहीं होता है अंदाज से उतना चेलिए और तुरत इसको ढखकर लगा के रखने का क्योंकि इसमें का जो दवाई है उड़ जाता है अब यह बनाये आपने अब इसक अकेला को डाल। जिसका D-Dymer जादा होता है उसको अकेला दस डालने बोलूँगी मेरे को D-Dymer का प्राबलम नहीं है फिर भी मैं अपने मन से इसको दस पी लेती हूँ ठीक है तो इसले मैं डाल रहे हूं को 10 बापी लोगों बोलें भाई तीन ही डालो कि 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 किसी किसी को मुझे तो अच्छा लगता है और इसके अलावा थोड़ा से एक्स्ट्रा पानी दाल देना चाहिए तो मैं क्या करती हूं अपने लिए हमेशा थोड़ा फ्लास्क में गरम पानी देती क्योंकि खासकर तर्दी लगती ना तो गले में थारा गरम पानी अच्छा लगता है तो म तो इसको डालूट करने का कोई खत्रा नहीं है जत्ता मर्जी डालूट कर सकते हैं तो बार बार पिशाप करने जाना पड़ता है तो मैं बोली इनपूट है तो आटपूट तो करना ही पड़ेगा हमारी कोशिकाओं में तीन फंक्षन होते हैं और तीनों फंक्षन को आप सही करोगे तो बिमार पढ़ने का सवाल नहीं उठता पहला है ऑक्सिडेशन जो इश्वर ने हमें श्वास ले देंगे से सिखाई है ठीक है ना दूसरा होता है हाइड्रेशन जिसमें हमें पानी प प्रोटीन, विटामिन, मिनरल्स, कार्भो हाइड्रेट और कहते हैं तो कार्भो हाइड्रेट और कार्भो हाइड्रेट फैट बोलके मैं इसको ऐसा इसलिए करती हूं क्योंकि ये दो हैं कार्भो हाइड्रेट और फैट ये दोनों हमें उर्जा देने वाली होती है फ्यूल है ठीक है ऑक्सिजन लेते हम उसको फ्यूल को फूकता है फूकने में मदद करता है ठीक है और ये तीन जो है वो हमारी कोशिकाओं को लिपाई-पुताई करती है जैस का बरतन में आग ना लगे तो जब हमारे सेल के माइटोकॉंड्रिया में औक्सिदेशन का काम हो रहा है तो उस समय सिर्फ हमें उर्जा प्राप्त होने लायक गर्मी चाहिए इसके लिए एंटी ओक्सिदेंट्स का लिपाई पोता ही आपका चूले को भी लिपाई पोता ही ल ताकि हमें पता नहीं रहता कि किसके शरीर में कितना डोस लगता है तो आठ बाई आठ काफी लो डोस है आपको इसे हर रोज आज एक दिन में दी आठ बार पीके खतम कर दिये तो शाम तक आपको कुछ तकलीफ नहीं हुए मतलब ओवर डोसिंग हम इसको एक बार ओवर डो मैं आप को बताती हूँ कि मेरी तो मेरी तो पूळ बर सविख लग मैं पूना जाकर आई थी तो जड़ागड़ गया था जब ही मैं शाहर जाकर आना ॉधार गोड़ा झा नहीं यी तो बिमार पड़ जाती हुए तो मैं ने स्मार्ट बनने गई उसको ज्यादा कर दी तो दिखाए बोले कि निभी ऑक्सिडेशन बहुत तेज होगा तो आपके शरीर से टॉक्सिन बहुत तरीके से निकलेगा तो आपको बताएगा कभी आपको नॉस्या लगेगा कभी आपका गैस पेट पर ज्यादा बनेगा किसी को पूशन होने लगेगा तो उसको कहते हैं ओवर्डोसिग एक बार ओवर्डोसिंग ज़रूरी है ताकि पता चले तुम्हारे शरीर का दोस कितना है तो पहले दिन आठ बाई आठ बनाया सब कुछ ठीक दूसरे दिन बनाओके दस बाई सब कुछ ठीक तिसरे दिन बारा तो विटामीन सी एंटी ओक्सिडेंट निकाल लेगा चूरा करो निम्बू पानी बनाओ या कोई भी पुशर कहते हैं आपके जूस बनाओ उसमें डाल की पीलो एक घंटे में आपका ओवर्डोसिंग खता अब कोई-कोई लोग शॉक होते हमको बहुत कॉस्टिपेशन था ऊचन करना है ज्यादा ज्यादा कर पीटे हैं अब उनकी मर्जी शरीर आप की आपकी मर्जी थीक है ना पर किसी को लूज खोंटे रहे हैं कोई जुरिती है ओवर्डोस इंघ बार करना है तांकि पता चलिया आपका शरीर का handled कि, सपोस्बूज किसी को अध में ओवर्डो तो उसको दो दो में टिकना पड़ा तो उसको शुरूर में लगता था मेरे हजबन को 12 लगता अबने को कैसे 2 मैं यह आपका शरीर अला के भाई दीर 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 है उसको करेंगे तो मुझे उनका गट रपेर करने के लिए लेक्टोबसला ही खिलागा पड़ा एमपी स्टमाग अभी भी चल रहा है तो अभी उनका पूरा कंप्लेट खतम इतने सालों का प्रॉब्लम तो लगी गया था उसके अलवा पुराना प्रॉब्लम में ठीक करता है तो लोग में से साइड एफेक्ट होता है क्या मैं बोली नहीं साइड एफेक्ट में हो तब बोनस एफेक्ट होता प्राब्लम हो गया लेकिन मेरे को दूसरा भी बिमारी जैसे की बीपी है तो भी लेते रहो लंबा दो महना चार महना मैक्सिमम चोवीस महने में सारा बॉडी करेक्शन कर सकता है यह उससे जाना लगने वाला नहीं ठीक है ना तो बोलेंगे हां एक एक घंटे मैसी पीना पड हम लोग खाना पिना तो खाते हैं बोना कहां जानते हैं ठीक है ना जब खाना जब बोना नहीं जानते हैं तो माल अंदर गया बहार तो निकलेगा नहीं ठीक से तो कुछ ना कुछ टॉक्सिन बैठ जाता है टॉक्सिन बैठेगा तो हमारे कोशिकाओं के परियावरण में ह होते हैं, अलग-लग-प्रकार के जिवानूं, चाहे वो फंगस हो, बैक्टेिरिया हो, इस्ठ हो, रोगानूं हो, और उसके अलावा अलग-अलग प्रकार के अनूं होते हैं, उनमें से कुछ विशानूं भी होते हैं, ठीक है ना? नॉर्मली ये विशानुओं को हमारा शरीद पिशाप, कार्बन डाइकसाइड और पसीना और शौच इससे बाहर निकालता है। कुछ रह गया, तब जाकर रोगानु भाग कर जाते हैं, बोलते रहे कुछ माल जादा मिल गया कोशिकाओं के चारों तरफ तो वो जाके उधर खाएगा तो उसकी संख्या बढ़ेगी रोगानु की, रोगानु की संख्या बढ़ेगी तो आपका शरीर का जो डिफेंस है, जो प्रतिकार कोशिकाओं को भाग कर आएगी, बोले की रोगानों की संख्या कम करनी है, और शरीर को संदेश केज़ेगा और शरीर अपने शरीर का टांकमान बढ़ा देता है, तांकमान बढ़ाते सर् sigui बिल्कुल घबराने का नहीं, वो हमारे शरीर का डिफेंस है, हथियार ह वो रोगानों की संख्या बढ़ेगी ने तो आपको बुखार सो तक हुआ 101 102 भी हुआ तो आपको क्या करना है जाके भाग भाग के पैरा सिर्तमाली सब खाके दबाना मत उल्टा और गरम पानी पियो और गरम पानी में पैर डुबा के रखो गरम गरम जूस पियो और एक पार में तो आप बिल्कुल कुछ चिंटाई मत पूरों पानी पियो जी भर की खाना खाने की इच्छा नहीं हो ती मत खाओ लेकिन पानी पियो और अपना डीटॉक्स चल रहा है तो चिंटाई करने की जुरत नहीं ठीक है ना तो यह देखो हमारे शरीर में कितना बढ़िय है तो विश्क के अणवों को खाने के लिए रोगानू जब अपनी संख्या बढ़ाते हैं तो हम कहते हैं इंफेक्शन हो गया और हमको बुखार आया वहां पर सुजन हो गई इंफ्लमेशन हो गया और किसी ने ध्यान नहीं दिया तब जाके पी प्या लाल रंग होंके फिर अवह को दिखाता है शरीक पर यह सारी चीजे हमारे शरी का डिफेंस मेकानिजम है और यह जो डीटॉक्स करता है हमारा अपना जो गुरु चेल अकेला वह ऑक्सीडेशन करता है और जिस वेक्ति के अंदर में और अकेले से पूरा नहीं हो तो मैं डिप डायर में डाल देत अपारे बिशुरू प्राउजी का है और जिसको और अलग-अलग बिमारिया साथ में हैं बहुत भ्याना कंडिशन उनका किद्नी खराम होने लग गया ऐसे सिटुमेशन में आ गया तो मैं उनको ग्रैड सिस्टम ग्रैविटेशनल रजिस्टेंशल एंड डायट सिस्टम जो बिशुरू प्राईजी का है उसका इस्तिमाल कराती है तो अकसर लोग मतलब 80-90 प्रतिशत लोगों को सिंपल गुरू चेला अकेला के डी-टॉक्स से काम हो जाता है जिसके चरीर में और भी दूसरी बिमारिया होती है उनके लिए हम लोग और भी चीजे डाल के हैं या फि उसका शरीर रस्पॉंड नहीं कर रहा है तो फिर इनको सब चीजों में डाल के है क्योंकि उनका सेल बिल्डिंग ठीक करना पड़ता है जैसे मैंने आपको बताया ऑक्सिडेशन चाहिए है हाइड्रेशन चाहिए और साथ में एंटी ऑक्सिडेशन भी चाहिए तो इसी कार आपका नब्बे प्रतिशत हॉस्पिटल जाना अमेशा के लिए बंध हो सकता है यह भी आपका डी टॉक्स कित आपके साथ आपके घ्रमे है और इतना ज्यान आपको है कि यह मेरा शरीर है मैं इसकी ओनर हूं ठीक है ना और मैं डिसीशन लोंगी भाई कि इसको कैसे ठीक कर बिल्कुल यह बात आप सब समझ लीजिए कि शरीर आपका है आपके बच्चों के शरीर कट के बारे में भी निर्ने लेने की जो अधिकार है वो आपका है कोई सरकार या कोई कंपनी जो है वो अपने फरमान जारी करके इसके उपर जबरदस्ती नहीं कर सकती और इसी लिए इस पूरे कॉंसेप्ट की शुरुवात हुई थी जितने भी लोग पूरे देश के अंदर लोगों को जगाते हुए चल रहे हैं कि सरकारों की जबरदस्ती के सामने हम लोग नहीं जुकेंगे अभी जो जितना हमें समझ में आया आपको तो इसमें ध्यान रखने की बात है क कि जब आप ये घोल तैयार करेंगे जिलास में तैयार करते हैं या फिर आप धक्कन में तैयार करते हैं दोनों के सर्फेस सुखे हुए होने चाहिए और उसके बाद जब आप उसको इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको एक बार सैचुरेशन पॉइंट पे जाना पड़ेगा जहां आपकी बाड़ी कहने लगे कि इससे आगया में नहीं जाना है इससे भी अगर आपको समझ में नहीं आती है इस वीडियो से भी तो आपको जो शुभम है वो continuously आपके तच में रहेंगे और शुभम के टच में डॉक्तर सूजन रहेंगे आपको डियाइपी डाइट प आपको मदद करते रहेंगे आपने जो लिंक हम description box में दे रहे हैं या उपर caption में मिल जाएगा और अदर्वाइस आपको description box में मिल जाएगा वहां से आप क्लिक करके इसको वहां जाकर के इस पूरी process को पढ़ सकते हैं पेमेंट के लिए आप जब आप इसके लिए आपके ज़र दवाई पहुंच जाएगी आपको दवाई लेने से पहले एक टेस्ट करना है तीन टेस्ट करवाने हैं तीन टेस्ट करवाने हैं तीनों की रिपोर्ट के बाद ही हम लोग ये कारवाई सुरू करेंगे अगर हमें लगता है कि हम आपके लिए ज़रूरी है डिटॉक्स करना तो आपके घर दवाई आएगी पिमिट आने के बाद और पिमिट का जो प्रोसीजर है वो हमने आपको जो हमारी डिस्केशन होई थी वो ये होई थी कि हम लोग 50% जो है अमाउंट वो डॉक्टर सुज को जाएगी 50% जो बची उसमें से 50% उस आदमी को जाएगी जो इसको हैंडल कर रहा है और 50% जंता सरकार मोर्चा के लिए समाज के लिए यूज होगी तो यह पूरा का पूरा इसका इस्तेमाल करने का प्रोसेस हो चाहें और जितना भी अमाउंट आप से के पास से आएगा इकठा होगा वो सारा का सारा समाज के लिए ही यूज होगा जिसमें हम सभी दौड रहे हैं तो आप लोग अपना कांट्रिबीशन भी दीजिए अपनी बॉड़ी को भी ठीक कीजिए डिटॉक्स कीजिए और अपने खान पान को अपने विवार को ठीक रखिए और कि आपसे मार्ग दुशन की उमीद में आज के लिए इतना ही बहुत बहुत दनेवाद नमस्टे